जय माता दी दोस्तों। भगवान शिव का हर रूप अनेकों रहस्यों को समेटे हुए है, जहां शिव जी अर्धनारेश्वर रूप में स्त्री और पुरुष को एक दूसरे का पूरक होने का ज्ञान देते हैं, वहीं हर हरे स्वरूप में शैव और वैष्णव भक्तों का कल्याण करते हैं। भगवान शिव के नृत्य मुद्रा की यह प्रतिमा आपने कई बार देखी होगी। संतुलन और समरूपता को दर्शाने वाली यह प्रतिमा शिव जी के तांडव नृत्य की है। इस मुद्रा में शिव जी को नटराज कहा गया है, जिसका अर्थ है नृत्य कला के भगवान। शिव जी के तांडव नृत्य को अभी भी रहस्यमयी माना गया है। शिव भक्त रावण ने भी शिव जी को प्रसन्न करने के लिए शिव तांडव स्तोत्र की रचना की थी। वेदों में शिव जी के दिव्य तांडव के कई रहस्य बताए गए हैं, तो चलिए जानते हैं शिव तांडव से जुड़ी हुई रहस्यमयी जानकारी। ज्यादातर लोग ये सोचते हैं कि जब भगवान शिव क्रोधित होते हैं तब वह तांडव नृत्य करते हैं, लेकिन यह पूरा सत्य नहीं है। भगवान शिव प्रसन्न मुद्रा में भी तांडव करते हैं और इस नृत्य को आनंद तांडव कहा जाता है। आइए विस्तार से जानते हैं शिव जी के तांडव नृत्य की महिमा। शिव जी का दिव्य तांडव नृत्य। भगवान शिव का तांडव नृत्य ब्रह्मांड के सृजन और संहार का प्रतीक है। यह नृत्य ब्रह्मांड की मूल ऊर्जा और मूल स्वरूप है, जिसके द्वारा निर्माण, संहार, रख रखाव, मोक्ष और माया, इन पांच तत्वों को दर्शाया गया है। यह पंच तत्व वेदों में सृष्टि, स्थिति, संहार, तिरुभव और अनुग्रह के नाम से जाने जाते हैं। शिवजी सात प्रकार के तांडव नृत्य करते हैं। जब वह प्रसन्न होते हैं तब आनंद तांडव करते हैं और जब क्रोधित होते हैं तब उनके द्वारा किए गए नृत्य को रुद्र तांडव कहा गया है। भरत मुनि द्वारा लिखे गए नाट्य shastra में शिवजी के सातों तांडव नृत्यों का उल्लेख मिलता है, जिन्हें आनंद तांडव, त्रिपुर तांडव, संध्या प्रदोष तांडव, संहार तांडव, काली तांडव, गौरी तांडव और उमा तांडव के नाम से जाना जाता है। प्रदोष व्रत के संबंध में शिव पुराण में यह उल्लेख मिलता है कि त्रयोदशी के दिन प्रदोष काल में शिव जी कैलाश पर्वत के रजत भवन में संध्या तांडव नृत्य करते हैं। इस समय माँ पार्वती रत्न जड़ित सिंहासन पर विराजती हैं। देवी सरस्वती वीणा बजाती हैं, इंद्रदेव बांसुरी बजाते हैं, ब्रह्मा जी ताल बजाते हैं, विष्णु जी मृदंग बजाते हैं और माँ लक्ष्मी गायन करती हैं। सभी तांडव नृत्यों में गौरी तांडव और उमा तांडव को बेहद ही डरावना नृत्य माना गया है। यह नृत्य भगवान शिव भैरव रूप में शमशान भूमि पर करते हैं। तांडव शब्द तमिल के तुंडल शब्द से मिलता है, जिसका अर्थ है पूरी ऊर्जा और शक्ति से उछलना। इसी कारण तांडव नृत्य मुख्यतः पुरुषों द्वारा ही किया जाता है। तांडव नृत्य को जहां भगवान शिव का नृत्य कहा जाता है, वहीं मां पार्वती द्वारा किए गए नृत्य को लास्य नृत्य कहते हैं। इस नृत्य में सुंदरता और कोमलता को दर्शाती हुई मुद्राओं का प्रयोग होता है। यह नृत्य दो प्रकार का होता है, चरिता लास्य और यौवक लास्य भी कहा जाता है। कुछ ग्रंथों में माँ पार्वती द्वारा किए गए इस लास्य नृत्य को पार्वती तांडव भी कहा गया है। तांडव नृत्य की उत्पत्ति। जब प्रजापति दक्ष की यज्ञ वेदी में देवी सती ने आत्मदहन किया था, तब प्रचंड क्रोध से शिवजी ने तांडव नृत्य किया था। इस नृत्य से सृष्टि में भयानक हलचल हुई थी, इसीलिए यह नृत्य प्रकार भी वैसा ही उग्र माना जाता है। भगवान शिव के नटराज स्वरूप का उल्लेख सर्वप्रथम महेश्वर सूत्र में किया गया है, जिसके अनुसार शिव जी ने तांडव नृत्य करते हुए चौदह बार डमरू बजाया था, जिससे संस्कृत और व्याकरण का निर्माण हुआ था। इससे पहले संसार में कोई ध्वनि नहीं थी। शिव जी ने नाग साधना के द्वारा ही वाणी की उत्पत्ति की थी। नाद को ही ओम कहा गया है और शिव जी का डमरू भी नाग साधना का प्रतीक माना गया है। ब्रह्मा जी ने देवताओं के आग्रह पर पांचवें वेद का निर्माण किया है, जिसे नाट्य वेद कहा गया है। नाट्य वेद के निर्माण के बाद ब्रह्मा जी ने इसे भरत ऋषि को दे दिया था। इसी नाट्य वेद के आधार पर भरत मुनि ने नाट्य shastra की रचना की थी। तांडव नृत्य का उल्लेख करने के लिए जब भरत मुनि ने शिव जी से अनुरोध किया, तब शिव जी ने अपने गण तांडु को भरत ऋषि के पास भेजा था। तब शिवगण तांडु ने भरत मुनि को अंग हरस और 108 करण समझाए, जिनके द्वारा उन्होंने तांडव नृत्य का वर्णन किया। शिवजी के गण तांडु के नाम पर ही इस नृत्य का नाम तांडव नृत्य भी पड़ा है। ग्रंथ की रचना के बाद भरत ऋषि ने अपने शिष्यों को तांडव का प्रशिक्षण भी दिया था। भरत मुनि के द्वारा लिखे गए नाट्य shastra के द्वारा ही आज भी शिवजी का दिव्य तांडव नृत्य पीढ़ी दर पीढ़ी भी जीवंत बना हुआ है। इस ग्रंथ में नाट्य, अभिनय, लेखन, दिग्दर्शन, मुद्राभिनय, गायन, संगीत और नृत्य का संपूर्ण विवरण है। इसी ग्रंथ में भरतनाट्यम का भी वर्णन मिलता है। भरत ऋषि के नाम पर ही इस नृत्य पद्धति को भरतनाट्यम कहा जाता है। विश्व प्रसिद्ध कथकली नृत्य भी तांडव नृत्य से ही प्रेरित है। शिव जी का नटराज स्वरूप कला से संबंधित सभी विधाओं में भगवान नटराज की पूजा की जाती है। भरतनाट्यम करने से पहले अंगिकम भुवनम इस श्लोक का पाठ किया जाता है। शिव जी के नटराज स्वरूप की यह प्रतिमा सबसे पहले पांचवी सदी में मिली थी। नटराज मुद्रा में भगवान शिव को एक गोल घेरे में दिखाया गया है, जिसमें से अग्नि की ज्वाला निकल रही है। यह गोल घेरा समय का प्रतीक है, जो निरंतर चलता रहता है और यह अग्नि विनाश का प्रतीक माना गया है। नृत्य की इस मुद्रा में शिव जी के चार हाथ हैं। ऊपरी दाएं हाथ में डमरू है, जो सृजन का प्रतीक है। बाएं हाथ में अग्नि है, जो प्रलय काल की अग्नि का प्रतीक है। इन दोनों हाथों का संबंध सृजन और विनाश से है। निचला दायां हाथ अभय मुद्रा में है और बायां हाथ ऊपर उठे बाएं पैर की तरफ है। इसका अर्थ है कि जो भी शिवजी की शरण में जाते हैं उन्हें कोई भी डर नहीं होता है। शिवजी का दायां पैर अपसरा पुरुष नामक एक दैत्य पर है, जो अज्ञानता को दर्शाता है। इसका अर्थ है कि शिवजी की शरण में जाने से अज्ञानता का नाश हो जाता है। नटराज स्वरूप में शिवजी ने दोनों कानों में अलग अलग कुंडल धारण किए हुए हैं, जो शिवजी के अर्धनारीश्वर रूप को दर्शाते हैं। शिवजी की कमर में लिपटे हुए सर्प को कुंडलिनी शक्ति कहा गया है, जो अलौकिक ऊर्जा का प्रतीक है। यहाँ तारे, आकाश गंगा और नक्षत्रों का वर्णन भगवान शिव की जटाओं द्वारा किया गया है। इस प्रकार भगवान शिव के नटराज स्वरूप में पूरे ब्रह्मांड का चित्रण मिलता है। आज शास्त्रीय नृत्य से संबंधित जितनी भी विद्याएं हैं, वह सभी तांडव नृत्य पर ही आधारित हैं। वहीं तांडव नृत्य की प्रतिक्रिया में महापार्वती द्वारा किए जाने वाले लास्य शैली से कथक जैसे नृत्यों का प्राकट्य हुआ है। शिव जी के रहस्यमयी रूपों की तरह तांडव नृत्य एक गुण रहस्य ही है, जिन्हें हम भोलेनाथ कहते हैं। वहीं सृष्टि के अमंगल और अंत का नाश करने वाले रुद्र भी हैं। तांडव करने वाले भगवान शिव यही बताते हैं कि जीवन में गति का होना जरूरी है, लेकिन गति में भी नियंत्रण बनाए रखना चाहिए। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।